इंदौर का जो एक नंबर का चुनाव है वो बहुत टफ है, उसके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता। अब जो है बहुत टक्कर वाला मुकाबला है।
पिछले साल जो तीन बागी थे वो विधायक बने थे इसी एरिया से।
बीजेपी ने अब गेन करना शुरू कर दिया है। अब आप ये मान सकते हैं कि जहां कांग्रेस बहुत आगे नजर आ रही थी, अब कहीं ना कहीं कांग्रेस और बीजेपी लगभग नेक टू नेक हैं इस पूरे रीजन की बात करें।
चुनाव जो है वो अनएक्सपेक्टेड है, उनको खूब मेहनत करना पड़ेगी क्योंकि Sanjay shukla भी वहाँ पर कोई कहीं कमज़ोर नज़र नहीं आ रहा है।
नमस्कार, आप सब देख रहे हैं MP Tak और मैं हूं आपके साथ आकांक्षा ठाकुर। और इस वक्त हम मौजूद हैं मध्य प्रदेश की आर्थिक राजधानी कहे जाने वाले इंदौर शहर में और इंदौर में हम मौजूद हैं प्रेस क्लब में। इंदौर का मौसम तो बहुत अच्छा है, लेकिन चुनावी मौसम कैसा है, हवा किस ओर बह रही है, कौन जीत रहा है, कौन हार रहा है, कौन आगे चल रहा है, सियासी समीकरण कैसे ही, इन तमाम विषयों पर अगर हमें बात करनी हो तो हम किसके पास जाएंगे, पत्रकारों के पास। तो इंदौर में हम पहुंच गए हैं इंदौर की नब्ज और या यूं कहें कि मालवांचल की जो पॉलिटिकल नब्ज है वो जानने वाले तमाम वरिष्ठ पत्रकारों के बीच में, और उनसे जानेंगे, समझेंगे और आप तक इंदौर विधानसभा क्रमांक एक और तमाम जो दूसरी सीटें हैं और मालवांचल का जो समीकरण है वो पहुंचाएंगे। तमाम वरिष्ठ पत्रकार हमारे साथ मौजूद है। सर, बहुत बहुत स्वागत आपका।
जी नमस्कार।
आ, क्या फाइट लग रही है इंदौर में अभी की स्थिति, क्योंकि अब तमाम प्रत्याशियों के नामों की घोषणा हो गई है, पंद्रह दिन चुनाव में रहते हैं, क्या लग रहा है?
जी। देखिए, इंदौर में बहुत स्पष्टता की स्थिति केवल एक दो विधानसभा क्षेत्रों में है। जैसे इंदौर दो और इंदौर चार, इन विधानसभा क्षेत्रों को लेकर स्पष्टता की स्थिति है कि यहाँ क्या स्थिति बनने वाली है, है ना। इन दोनों विधानसभा क्षेत्रों में कांग्रेस के लिए कोई विशेष संभावनाएं नहीं दिख रही है, है ना। इंदौर और ये उन्नीस सौ इंदौर चार जो है वो नाइनटीन नाइन्टी से लगातार जो है भारतीय जनता पार्टी जीत रही है, आज तक नहीं जीत पाई। इसी तरह इंदौर दो में नाइनटीन नाइन्टी थ्री से जो है वो भारतीय जनता पार्टी जीत रही है, जबकि पहले इन क्षेत्रों में लगातार कांग्रेस के उम्मीदवार जीतते थे, लेकिन यहाँ पर लगातार कांग्रेस हार रही है। और इस बार भी अगर हम एक बहुत निष्पक्ष आकलन करें तो मुझे कोई संभावना विशेष यहाँ पर नज़र नहीं आ रही है। यहाँ पर प्रतिस्पर्धा इस बात की है कि जो पुराना चुनाव लड़े हैं और अभी जो चुनाव लड़ रहे हैं वो मार्जिन कितना कम कर पाते हैं। एक सम्मानजनक हार की प्रतिस्पर्धा है यहाँ पर, मतलब इन दोनों विधानसभा क्षेत्रों में। हाँ, इंदौर एक के चुनाव पर जहाँ से Kailash Vijayvargiya मैदान में Sanjay shukla से उनका मुकाबला पूरे देश की नज़र है, क्योंकि Kailash Vijayvargiya देश के दस जो बड़े भाजपा के नेता उनमें उनकी गिनती होती है, इसलिए पूरे देश की नज़र उस चुनाव पर है। और जो स्थितियां वहाँ की, इसलिए वहाँ हम ये नहीं कह सकते कि कोई वन साइडेड इलेक्शन हो रहा है। तो Kailash Vijayvargiya जैसा बड़ा नेता मैदान में है तो भारतीय जनता पार्टी को एक तरफा वहाँ पर लीड मिल रही हो, एक तरफा कैंपेन चल रहा है, ऐसा नहीं, वहाँ पर बराबरी का मुकाबला है। और Sanjay shukla चूँकि वहाँ से दो चुनाव लड़ चुके हैं, वहाँ से कॉरपोरेटर रहे हैं, तो वो वहाँ की पूरी भौगोलिक स्थिति से बहुत अच्छे से वाकिफ हैं। उनको उस विधानसभा क्षेत्र की तासीर मालूम है। कैलाश जी इंदौर में उनका ये चौथा विधानसभा क्षेत्र है। इंदौर चार से लड़े, इंदौर दो से लड़े, महू गए और फिर यहाँ आ गए। लेकिन ये जो विधानसभा चुनाव रहता ना, इसमें बड़े नेताओं से भी लोगों की क्या अपेक्षा रहती है कि हमारी गली में आए, हमारे घर तक पहुँचे। और कैलाश जी के पास चूंकि इंदौर के साथ साथ मध्य प्रदेश के भी कई चुनाव क्षेत्रों की जिम्मेदारी है, तो इसलिए ये उनसे संभव नहीं हो पा रहा। तो इसलिए वहाँ पर जो के Sanjay shukla को उनकी कनेक्टिविटी है उसका फ़ायदा मिल रहा है। Kailash Vijayvargiya को जो उनकी नेशनल सीनियरों में हाइट है, एक पार्टी के बड़े लीडर हैं, और चूंकि माना जा रहा है कि यदि Kailash Vijayvargiya चुनाव जीतते हैं, भारतीय जनता पार्टी की सरकार मध्य प्रदेश में बनेगी, तो वो एक मुख्यमंत्री पद के स्वाभाविक दावेदार होंगे। इसलिए जनता उनको उस हिसाब से रिस्पॉन्स कर रही है। दोनों उम्मीदवार चुनावी बाजी को अपने पक्ष में करने में कोई कसर बाकी नहीं रख रहे हैं। तो बहुत टफ इलेक्शन है इंदौर का, जो एक नंबर का चुनाव है वो बहुत टफ है, उसके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता। अब रही तीन चुनाव क्षेत्रों की बात, इंदौर तीन, इंदौर पाँच और राऊ। राऊ एक ऐसा विधानसभा क्षेत्र है जिसका कुछ हिस्सा शहरी है, कुछ हिस्सा ग्रामीण है। राऊ राऊ में भी जो है बहुत टक्कर वाला मुकाबला है। जीतू पटवारी का ये तीसरा इलेक्शन है, उनका ये तीसरा इलेक्शन है, और मधु वर्मा जो है लगातार दूसरी बार उनके सामने है। लेकिन चूंकि ये विधानसभा क्षेत्र शहरी और ग्रामीण क्षेत्र का है, इसका जो शहरी क्षेत्र है वो तो हमेशा से भारतीय जनता पार्टी के होल्ड वाला क्षेत्र है, महाराष्ट्र डोमिनेटेड एरिया है, तो उसका फायदा बीजेपी को उठता है। दूसरा है कि मधु वर्मा जो भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार हैं, उनका गृह वार्ड भी उसी विधानसभा क्षेत्र में है, और कांग्रेस के उम्मीदवार जो है जीतू पटवारी, उनका गृह क्षेत्र बीजलपुर भी इसी वार्ड में है। तो इसलिए वहाँ पर अभी चुनावी परिदृश्य, मतलब अगर हम बहुत विस्तार से बात करें, आकलन करें, तो चुनावी परिदृश्य जो है वहाँ पर बहुत टसल वाला टसल वाला चुनावी परिदृश्य है।
तो एक तरफा नहीं है मामला, बहुत नेक टू नेक चल रहा है। इंदौर की बिल्कुल हमने बात की, पूरे मालवांचल को लेकर भी अगर हम बात करते हैं तो आपको क्या लग रहा है मालवांचल में फिलहाल हवा किस ओर बह रही है?
मालवा अंचल में पिछले बार जो था कांग्रेस ने यहाँ से बढ़त बनाई थी और कुल छाछठ सीटें हैं यहाँ पर, और ये छाछठ सीटें बड़ी मायने रखती है क्योंकि कहा जाता है कि जो सत्ता की जो चाबी है वो मालवा निमाड़ से ही पार्टी को मिलती है। जो दल की सीटें, जिस दल की सीटें यहाँ ज़्यादा होती है वो सरकार बनाने में आगे बढ़ता है। पिछली बार कांग्रेस को यहाँ से ज़्यादा सीटें मिली थी और इस बार दोनों ही दल मान रहे हैं कि हम यहाँ से अच्छी सी प्रोग्रेस ले और फिर सरकार बनाए। देखा जाए तो जो मालवा निमाड़ के जो आदिवासी बेल्ट कहा जाता है उसमें बाईस बीस से ज़्यादा सीटें हैं और पिछली बार ये कांग्रेस के पास ज़्यादा थी। इस बार यहाँ पर दोनों इस सीटों पर फोकस कर रहे हैं। पिछले साल राहुल गांधी आए थे, उन्होंने जो अपनी भारत जोड़ो यात्रा निकाली थी उसमें भी उन्होंने इसी सी, इन सीटों पर फोकस किया था। तो दूसरी बात यह है कि इस जो इलाका है यहाँ इस बार कोई लहर नहीं दिख रही है। ये जन जो विधायक है इनकी व्यक्तिगत एंटी इनकम्बेंसी और इस पर पूरा चुनाव टिका हुआ है, क्योंकि जितने यहाँ पे विधायक है कांग्रेस और बीजेपी दोनों ने मिलकर पचपन विधायकों को वापस टिकट दिया है। कारण यह है कि दोनों ही जो दल के जो विधायक जो बन जाते हैं वो दूसरी अपनी बी टीम तैयार कर, करते नहीं या करने नहीं देते। तो इस बार बगावत की जो आग है वो भी सबसे ज़्यादा इसी इलाके में दिख रही है। पिछले साल जो तीन बागी थे वो विधायक बने थे इसी एरिया से, और उनका जो समर्थन देना भी कांग्रेस के लिए काफ़ी कुछ महत्वपूर्ण भूमिका में था, क्योंकि काफ़ी नेक टू नेक फाइट थी। तो इस बार भी दोनों ही दल अपना एक गढ़ वापस पाने की कोशिश कर रहा है बीजेपी, और कांग्रेस चाहती कि ये, ये जो हमारा नया नया गढ़ बना है वो बरकरार रहे।
बरकरार रहे और कोशिश रहेगी, और कांग्रेस अगर सत्ता में जाना चाहती है तो बिल्कुल मालवांचल पर फोकस रहेगा। इंदौर एक से Kailash Vijayvargiya बहुत बड़ा चेहरा, उनके सामने है Sanjay shukla, और दोनों के पारिवारिक संबंध भी है, तमाम चीज़ें हैं, लेकिन अब ये दोनों ही पार्टीज में, बीजेपी कांग्रेस में बगावत भी काफ़ी देखने को मिल रही है। तो उस परिप्रेक्ष्य में अगर हम बात करें तो क्या लग रहा है कि इंदौर में स्थिति बागियों के हिसाब से कैसी दिख रही है?
देखिए, इंदौर में बहुत ज़्यादा बागी नहीं है। इंदौर में एक तीन नंबर विधानसभा में एक बागी थे, आज शाम तक शायद उनका भी नाम वापस हो जाएगा। महू में जरूर एक बागी है अंतर सिंह दरबार, जो दिग्विजय सिंह खेमे से आते हैं और कहीं ना कहीं उन्होंने आज स्पष्ट कर दिया, इस्तीफा देके कि वो चुनाव में रहेंगे। तो हम बात करें इंदौर की तो यहाँ कोई बहुत ज़्यादा बागी नहीं, पर जैसा अभी मेरे साथी ने बताया मालवा निमाड़ की बात करें तो जो सर्वे आ रहे थे आज से दो महीने पहले बात करें, बीजेपी ने पिछली बार मध्य प्रदेश में मालवा में, निमाड़ में और इसके बाद में चंबल में बहुत नुकसान उठाया था और कांग्रेस ने सरकार बनाई थी। पर इस बार पिछले दो महीनों में जो ट्रेंड दिख रहा है, बीजेपी के खुद के सर्वे कर रहे थे 40 से 45 सीटें इंटरनल जो सर्वे थे, पर बीजेपी ने अब गेन करना शुरू कर दिया है। अब आप ये मान सकते हैं कि जहां कांग्रेस बहुत आगे नजर आ रही थी, अब कहीं ना कहीं कांग्रेस और बीजेपी लगभग नेक टू नेक हैं। इस पूरे रीजन की बात करें, इंदौर की भी बात करें तो उतना ज़्यादा यहाँ पे नुकसान बागियों से नहीं होगा, पर दूसरे इलाके में ज़रूर है। चंबल में कुछ बागी हैं जो नुकसान पहुँचा सकते हैं, मालवा की कुछ दूसरी सीटें हैं जहाँ पे कुछ बागी नुकसान पहुँचा सकते हैं, दोनों ही के बागी हैं।
दोनों के बागी हैं और दोनों के बागी नुकसान पहुंचाएंगे। इंदौर में कितना असर होगा देखने वाली बात होगी, लेकिन अब इंदौर एक बहुत ज़्यादा फोकस में है। आप सब लगातार कई सालों से तमाम चुनाव जो मध्य प्रदेश के हैं वो आप कवर भी कर रहे हैं। इस बार क्या दिख रहा है, Kailash Vijayvargiya जैसे तमाम दूसरे और बड़े नेताओं को उतारना क्या बीजेपी के लिए एक जो एक्सपेरिमेंट है वो सक्सेसफुल साबित होगा? और Kailash Vijayvargiya कितनी ज़्यादा फाइट आपको लग रहा है कि यहाँ पर देंगे कांग्रेस को?
Kailash Vijayvargiya इंदौर के लिहाज से एक बड़ा चेहरा है, पर मालवा निमाड़ में उनकी इस चुनाव के अंदर कोई भूमिका रहेगी ऐसा मुझे कुछ दिख नहीं रहा है। दूसरा, जिस वो दूसरी अन्य सीटों पर जा रहे हैं और तत्काल लौट के वो अपनी सीट पर आ रहे हैं, वो अपनी सीट को छोड़ नहीं रहे हैं, तो लिहाजा उन्होंने चुनाव को तो बहुत सीरियसली लिया है। उनका असर इंदौर की सीटों पर निश्चित रूप से आसपास की सीटों पर देखने को मिलेगा, पर चुनाव जो है वो अनएक्सपेक्टेड है, उनको खूब मेहनत करना पड़ेगी क्योंकि Sanjay shukla भी वहाँ पर कोई कहीं कमज़ोर नज़र नहीं आ रहे हैं। और जैसा कि है कि Sanjay shukla एक चुनाव लड़े हैं, एक चुनाव वो हारे हैं, एक चुनाव जीते हैं, लगातार उनका ये तीसरा चुनाव है, वहाँ से वो कारपोरेटर भी रहे हैं, तो वो और निवास भी उनका वो गृह क्षेत्र है, तो वो निश्चित रूप से वो वहाँ की तासीर से, वहाँ के जो कैनवास है वो उससे बहुत अच्छे से फ्रेंडली है, मतलब उनको, उनको बहुत अच्छा जानकारी है उनको क्षेत्र की। और Kailash Vijayvargiya के लिए सबसे बड़ी चुनौती, और ये मेरा ऐसा मानना है कि यह आम भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं का ये सवाल है कि विधानसभा क्षेत्र क्रमांक एक भारतीय जनता पार्टी के लिए इतना कमज़ोर क्षेत्र नहीं था जिसके लिए Kailash Vijayvargiya जैसे बड़े नेता को,
क्या क्या ज़रूरत लगती है आपको जो बीजेपी को पड़ी Kailash Vijayvargiya को उतारने की?
अगर इतने बड़े नेता थे और इतने बहुत पावरफुल नेता थे तो उनको तो ऐसी मालवा निमाड़ की कई सीटें हैं, बहुत कमज़ोर है यहाँ पर, भाजपा बहुत कमज़ोर है, तो वो उनका प्रयोग तो वहाँ करना चाहिए था, या फिर उनको फ्री रख के और उनको मालवा निमाड़ की जिम्मेदारी सौंपी जानी चाहिए थी। आज मालवा निमाड़ की स्थिति ये है कि बारह सीटें जो है वो जो वहाँ पर बागी खड़े हुए हैं, जिनमें सात सीटों पर सीधे भारतीय जनता पार्टी को चुनौती है। तो इन चुनौतियों से निपटने की, इन बागियों को बैठाने की ये जवाबदारी Kailash Vijayvargiya थी, जो आज खुद ही चुनाव में उलझे हुए हैं।
बिल्कुल, तो बिल्कुल उलझे हुए हैं और कितना सुलझा पाएंगे इस चुनाव को ये देखने वाली बात होगी। और भी हैं हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार, उनसे भी हम बात करेंगे। आ, सर आ, ये समझना चाहेंगे कि सीएम फेस को तो अभी तक रिवील किया नहीं है बीजेपी ने। Kailash Vijayvargiya और दूसरे तमाम नेताओं के बयान जो है वो हमने सुने। Kailash Vijayvargiya ने कहा था कि हो सकता है आ, जो है एक बड़ी जिम्मेदारी मिले। आ, दुखी भी हुए थे जब चुनाव में उतारा गया था उनको और बेटे को लेके भी दुख जाहिर किया था। महत्वाकांक्षाएं बिल्कुल सबकी होती है इस पूरे मामले में, और सीएम फेस रिवील ना करना कैसी स्ट्रैटेजी लग रही है और Kailash Vijayvargiya को आप कहाँ पर पा रहे हैं?
हाँ, दो चीज़ें आपने पूछी कि सीएम फेस रिवील ना करना, ये अभी तक के देखा जाए तो बीजेपी या कहें तो कांग्रेस की परंपरा रही है पिछले चुनाव तक, जब उन्होंने सीएम का फेस रिवील नहीं किया था। हुआ ये था कि जब कांग्रेस की सरकार आ गई तब बीजेपी ने तंज कसना चालू किए कि इन्होंने दिखाया तो चेहरा सिंधिया का था, मतलब यंग पर्सन का था, और शादी जो है एक बूढ़े व्यक्ति से करवा दी, क्योंकि कांग्रेस अभी तक के सीएम फेस तय करते नहीं आई थी। बीजेपी हमें पिछले तीन चुनाव से जो पंद्रह साल बीजेपी की गवर्नमेंट रही, तो कहीं ना कहीं सीएम फेस एक परमानेंट रूप में शिवराज सिंह चौहान आ चुके थे। इस चुनाव में यहाँ पे बारह लोगों के चेहरे हैं बड़े बड़े होर्डिंग्स में, और भोपाल में ग्यारह लोगों के हैं। उसमें एक छोटा सा चेहरा जरूर आपको दिखेगा, वो भी दस होर्डिंग में एक होर्डिंग में वो बारह दिखेंगे। तो कहीं ना कहीं शायद एंटी इनकम्बेंसी चेहरे को लेके ये शायद बीजेपी समझ रही है। और दूसरा एक कुछ बड़ा मैसेज देने का लगता है कि शिवराज सिंह जो सिंह चौहान हो या फिर प्रदेश में और भी जो नेता हैं जो दिल्ली तक का सफ़र किए थे, उसमें ये सात सांसद भी हैं और एक जनरल सेक्रेटरी भी है, जो पिछले दस पंद्रह साल से या उस करीब इतने टाइम से वो दिल्ली की सियासत कर रहे थे, लेकिन वो प्रदेश में नहीं थे। उनको वापस प्रदेश में शुरुआत से नर्सरी से उनको ये कहा गया कि आपको अब ये टेस्ट देना है। तो अब वो टेस्ट देने के बाद वो कितने सफल होते हैं, सफल नहीं होते तब तो कोई मुझे नहीं लगता कोई बात रह जाती है। अगर सफल होते हैं तो फिर उनकी भूमिका की कितने प्रतिशत से कित, उनका परफॉर्मेंस क्या रहा है, वो उनको कितना ज़्यादा हाथों हाथ लिया गया है या नहीं लिया गया है, तब मुझे लगता है उनकी नेक्स्ट भूमिका तय होगी। तो ये तो रही बात कि ये सीएम फेस की रिवील नहीं करने की। और दूसरा आप
Kailash Vijayvargiya कहाँ पर, Kailash Vijayvargiya इस पूरे सीएम के फेस ना रिवील करने में कहाँ पर आपको लगता है कि वो खड़े हैं?
नहीं, ये तो जितने भी सातों बड़े नेता है उसमें से नरेंद्र सिंह तोमर भी अपने आप को सीएम कैंडिडेट मान रहे हैं, नरोत्तम मिश्रा भी को भी लग रहा है, गोपाल भार्गव भी कह रहे हैं कि मुझे भगवान ने आशीर्वाद दे दिया है कि इस बार तो आप, उनकी बहू कह रही है कि इस बार तो मेरे ससुर जी सीएम बनेंगे ही बनेंगे। तो ऐसे सपने तो बहुत को आ रहे हैं, क्योंकि ऐसा होता भी है। पिछले उपचुनाव में झाबुआ से जब कांतिलाल भूरिया खड़े हुए थे तब उन्होंने कहा था कि मैं विधायक बनने नहीं आया हूँ, मुझे यहाँ पे जिता के पार्टी जो है मुझे मिनिस्टर बनाएगी। लेकिन वो चुनावी चुनावी लॉलीपॉप थी जनता के लिए कि उन्होंने ये बताने की कोशिश करी कि आप यहाँ पे विधायक नहीं चुन रहे हैं, आप यहाँ पे मंत्री चुन रहे हैं। तो कहीं ना कहीं यहाँ बड़ी एक घोषणा करके ये तो बताने की कोशिश कर रहे हैं कि आप केवल यहाँ पे विधायक नहीं चुनेंगे, आपको एक बड़ा व्यक्ति मिलेगा, इसलिए हमको चुने। तो ये ये भी दिखाता है कि कितना टफ इलेक्शन है, इतना ईजी केक वॉक नहीं है। Kailash Vijayvargiya जी के लिए भी भले ही इतने बड़े नेता रहे, लेकिन दस साल बाद आके फिर से शुरू से एबीसीडी से शुरू करना, और वो भी तब जब सामने एक बहुत अच्छा कैंडिडेट है कांग्रेस की तरफ से, जिसने मेयर में भी टफ टफ फाइट दी। मेयर में पिछला जो मेयर का इलेक्शन बीजेपी जीती थी वो करीब पौने तीन लाख वोट से जीती थी, लेकिन ये वाला जो इलेक्शन जो पिछले साल हुआ वो मात्र एक लाख इकतीस हज़ार पे जीती। तो देखा जाए तो उसमें बहुत उन्होंने जो है कवर किया है, क्योंकि लीड इतनी ज़्यादा थी तो कवर अप किया। तो Sanjay shukla भी इतने कोई आ, आ, ऐसा नहीं कह सकते कि कमज़ोर कैंडिडेट हैं, और उनकी सरलता, उनका सबसे मिलना, ये कहीं ना कहीं उसके अपोजिट थोड़ा सा कैलाश जी का चला जाता है, तो उस पर द्वंद्व चल रहा है।
बिल्कुल द्वंद चल रहा है और कितना फ़ायदा होगा ये भी देखने वाली बात होगी। लेकिन देखिए, Kailash Vijayvargiya को चुनाव में उतारा, क्या ये बीजेपी की स्ट्रैटेजी सिर्फ इंदौर विधानसभा क्रमांक एक ना होकर पूरे इंदौर की जो सीटें हैं उसको भी इफेक्ट करने की दिखाई देती हैं? बड़ी एक बड़े चेहरे को उतार के तमाम दूसरी विधानसभाओं को भी साधने की कोशिश क्या आपको लगती है बीजेपी की, और अगर लगती है तो कितना सक्सेस आपको लग रहा है कि उसमें बीजेपी ने हासिल
देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने निश्चित तौर पर Kailash Vijayvargiya को जो इंदौर से उम्मीदवार बनाया उसके पीछे मकसद यही था कि केवल इंदौर ही नहीं, सेंट्रल इंडिया मालवा निमाड़ जो है जिसमें Kailash Vijayvargiya का प्रभाव माना जाता है, उस क्षेत्र में उनके प्रभाव का उपयोग किया जाए और उसकी कोशिश अभी भी चल रही है लगातार। लेकिन ये मतलब मुझे लगता है कि पार्टी को भी उम्मीद नहीं होगी जब Kailash Vijayvargiya को उम्मीदवार बनाने का निर्णय लिया गया तो कि उन्हें इतना समय यहाँ देना पड़ेगा, वो इतने उलझ जाएंगे यहाँ पे। हालांकि जो पार्टी उनको शेड्यूल दे रही है उसको आज ही Kailash Vijayvargiya बाहर हैं, अभी तीन चार बजे तक लौटेंगे, उसके बाद क्षेत्र में सक्रिय हो। जो मैंने आपसे कहा ना पहले भी कि Kailash Vijayvargiya के जो प्लस पॉइंट हैं उसके साथ साथ Sanjay shukla के भी कुछ प्लस, Kailash Vijayvargiya का एक बट नेचुरल है कि उनका ओरा बहुत बड़ा है, लीडर है, तो वहाँ के मतदाता देख रहे हैं कि भाई अगर हम आज Kailash Vijayvargiya हमारे जनप्रतिनिधि बनते, विधायक बनते और सरकार बनती, मुख्यमंत्री बनने का मौका मिलेगा तो, तो हम उसमें हमारा भी कंट्रीब्यूशन रहना चाहिए। लेकिन दूसरी ओर जो मैंने आपसे कहा ना कि आजकल इलेक्शन में लोग चाहते हैं कि उनका उम्मीदवार चाहे वो कितना भी बड़ा नेता हो वो उनके बीच आए, तो कैलाश जी उस फ्रंट पे ज़रूर उनको बहुत अभी वो लग रहा है समय, क्योंकि आते हैं अपना शेड्यूल, फिर कैलाश जी का इलेक्शन कैंपेन शुरू से एक डिफरेंट लाइन पे वो रखते हैं। जिस दिन से उनका टिकट घोषित हुआ उसके बाद उन्होंने इस क्षेत्र में सामूहिक बैठकों का दौर शुरू किया। Sanjay shukla जहाँ गली गली जा रहे हैं, मोहल्ले मोहल्ले जा रहे हैं, डोर टू डोर जा रहे हैं, Kailash Vijayvargiya अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग समाज के संगठनों के लोगों की मीटिंग्स कर रहे हैं, उनसे बात कर रहे हैं। उन्होंने अभी अपना एक विज़न प्लान पेश किया कि यदि आप मुझे मौका देंगे तो मेरा ये विज़न प्लान है इस क्षेत्र के डेवलपमेंट को लेकर। तो बहुत सारी चीज़ें जो है वो अपनी जगह, लेकिन निसंदेह अच्छा दूसरा है कि ये इंदौर की कुछ सीटों पे तो फ़ायदा मिल रहा है भाई। Kailash Vijayvargiya जब समय मिलता है तो तीन नंबर में आ जाते हैं, समय मिलता है पाँच नंबर में चले जाते हैं, दो नंबर में चले जाते हैं, तो वो इंदौर की उनका जो उनके उम्मीदवार बनने से जो माहौल बना है उसका फ़ायदा निश्चित तौर पर इंदौर के विधानसभा क्षेत्रों में मिल रहा है। लेकिन मालवा निमाड़ में जो फ़ायदा Kailash Vijayvargiya का भारतीय जनता पार्टी को मिलना चाहिए वो अभी बहुत सीमित तौर पर मिल पा रहा है।
सीमित तौर पे मिल रहा है और अभी क्योंकि दिन है, कितना फ़ायदा होगा ये देखने वाली बात होगी। Kailash Vijayvargiya बीजेपी को लेकर तो हमने बात की, लेकिन कांग्रेस कहाँ दिख रही है? कांग्रेस में अंतरकलह की भी हमने बात की, बगावत भी है, आज ही एक इस्तीफा हुआ है। उसके अलावा Sanjay shukla जो है वो टफ फाइट दे रहे हैं, लेकिन जीतू पटवारी को जो मधु वर्मा है वो भी टफ फाइट दे रहे हैं। तो इंदौर में अगर हम बात करें, इंदौर की विधानसभाओं की बात करें तो कांग्रेस कहाँ पर है?
देखिए, जो इंदौर की जो नौ सीटें हैं ये इस भाजपा का गढ़ मानी जाती है क्योंकि शहरी सीटें हैं और पिछली बार यहाँ पे तीन सीटें कांग्रेस ने जीती थी, हालांकि चार सीटें थी, बाद में एक जो सांवेर की सीट थी वो बीजेपी में चले गए थे। तो इस बार भी कांग्रेस का एक्चुअल में इन इलाकों में होमवर्क हमेशा कमज़ोर रहा है। उसका एक कारण ये भी रहा है कि सत्ता से जो दूर रहे हैं, उनके कम विधायक रहते थे तो वो निश्चित तौर पे वो काम नहीं कर पाते थे और सरकार ना होने का एक, एक उनको नुकसान भी उठाना पड़ता है क्योंकि यदि वो जीत जाते हैं तो उनके क्षेत्रों में विकास कार्य नहीं हो पाते हैं या जो बड़े प्रोजेक्ट नहीं ला पाते, तो इसका निश्चित तौर पर नुकसान उनको चुनाव में उठाना पड़ता है और इसी कारण वे कांग्रेस जो है यहाँ पे पिछड़ी नज़र आती है। और इस बार लेकिन जो टिकट काफ़ी अच्छे बांटे कांग्रेस ने, वो सोच विचार के बांटे हैं। इस बार कुछ सीटों पर बढ़त हो सकती है कांग्रेस की, ऐसा लग रहा है इंदौर में, लेकिन अब वो उस वक्त बताएगा कि क्या किस ऊँट बैठेगा जीत का ऊँट।
जी बिल्कुल, ऊँट किस करवट बैठेगा और मौसम किसके यहाँ गुलाबी रहेगा, किसके यहाँ नहीं रहेगा, बीजेपी कांग्रेस में ये चलेगा पता। इजी केक वॉक नहीं है Kailash Vijayvargiya के लिए, ये आपने कहा था। अब मालवा निमाड़ और इंदौर की विधानसभा सीटें, यहाँ पर अगर हम ओपिनियन पोल्स की अगर हम बात करते हैं तो जो हाल फिलहाल में ओपिनियन पोल्स आए उसमें कांग्रेस को ओवरऑल बढ़त दिखाई है। कुछ ओपिनियन पोल्स में जो है मालवा निमाड़ में और इंदौर में अगर पूरे मालवांचल बेल्ट में कांग्रेस हाँ पीछे थोड़ी दिख रही है, ज़्यादा फाइट कौन किसे दे रहा है?
सिक्सटी सिक्स सीट्स पे। डेफिनेटली ये चेंडके जी ने जो कहा कि जो यहाँ से जो सत्ता तक का जो रास्ता जाता है मालवा निमाड़ से जाता है छाछठ सीटों पे। पिछली बार बीजेपी की जो फिफ्टी फोर सीट्स की जो 2013 की लीड थी वो घट के 28 रह गई थी, इतना ज़्यादा मेजर डिफरेंस आया था। और उसमें कहीं ना कहीं आ, बहुत ज़्यादा जो आ, जो बेनिफिट कांग्रेस को हुआ था वो निमाड़ एरिया से हुआ था, मतलब इंदौर संभाग से ज़्यादा हुआ था। इंदौर संभाग में आठ सीटें, आठ ज़िले आते हैं और वहीं उज्जैन संभाग जो मालवा का एरिया है उसमें सात ज़िले आते हैं। तो उसमें कुछ ज़िले जैसे आज की तारीख में बात करें तो नीमच, मंदसौर जो बॉर्डरिंग डिस्ट्रिक्ट हैं राजस्थान के, उसमें सातों की सातों सीट बीजेपी की हैं आज की तारीख में। और उसके बाद जो ये पूरा मालवा इंदौर उज्जैन संभाग जो लगता है जिसकी छाछठ सीटें हैं, उसकी तेईस सीटें तीन राज्यों से जुड़ी हुई हैं, महाराष्ट्र, गुजरात और राजस्थान, जहाँ पे ट्राइबल लोग माइग्रेंट होते हैं, वर्किंग पे जाते हैं। तो इस बार जो है वोटिंग परसेंटेज इसलिए बढ़ने का है कि अगर आप अलग अलग इन जिलों के कलेक्टर से बात करें जहाँ पे माइग्रेशन ज़्यादा है, झाबुआ, अलीराजपुर, तो उन्होंने इतनी स्वीप एक्टिविटीज़ की हैं वहाँ पे पड़ोसी राज्यों में जाके, वहाँ के पड़ोसी ज़िलों में जाके उनको समझाया कि आप वापस आएँ और वोट ज़रूर डालें, क्योंकि एक बारह तारीख को दीपावली का समय है और उसके बाद जो है आपकी जो दूसरे रीति रिवाज चलते हैं तो उन, उनको एक्सपेक्टेड है कि वोटिंग परसेंटेज बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। एक एक और फैक्ट मैं आपको बता दूं कि जोबट एक विधानसभा है अलीराजपुर की, वहाँ पे प्रदेश का सबसे कम वोटिंग हुआ था पिछले साल, 48% समथिंग था। तो इस बार वोटिंग परसेंटेज बढ़ाने की बात करें, अब वोटिंग परसेंटेज अगर बढ़ाने की बात कर रहे हैं तो जैसा कहा जाता है एक्सपर्ट्स के द्वारा कि ट्राइबल जो बेल्ट है, ट्राइबल जो लोग हैं वो परंपरागत रूप रूप से कांग्रेस के साथ हैं, ये कहा जाता है, क्योंकि ये हमने रिजल्ट्स में भी चेक किया है, रिजल्ट में भी देखा है कि जितनी ट्राइबल सीट्स हैं उसमें कांग्रेस को ज़्यादा सीट्स मिली हैं। और दूसरा देखा जाए तो in fighting in fighting district wise भी बात करें तो बुरहानपुर की बात करें, नीमच की बात करें, मंदसौर की बात करें, रतलाम की बात करें, आ, कुछ कुछ एक इंदौर में एक विधानसभा है देपालपुर, उसमें भी एक इनका बड़ा रेबल खड़ा हुआ है बीजेपी का। तो बीजेपी के लिए इन फाइटिंग ज़्यादा है रेदर देन कांग्रेस, क्योंकि कांग्रेस तो वैसे भी सत्ता से बाहर ही थी, उनके विधायक या उनके जो कैंडिडेट थे वो ऑलमोस्ट उन्होंने बहुत पहले से तय कर दिए थे, बस अनाउंसमेंट नहीं हुई थी। तो देखा जाए सीधे तौर पे या फिर जो है आ, दूसरे तरीके से उन लोगों ने अपनी मेहनत करना शुरू कर दी थी। कुछ सीटों पे ज़रूर है, लेकिन रेबल्स जो ज़्यादा हैं वो बीजेपी के लिए बड़ी चुनौती फर्स्ट, सेकंड जो है कांग्रेस के लिए इतनी बड़ी नहीं है। दूसरी बात ये जो एंटी इनकम्बेंसी की जो बात है, यही कारण रहा है कि बीजेपी को अपने सिटिंग एमएलएस के टिकट ज़्यादा काटना पड़े।
कांग्रेस के साथ ये मुश्किल नहीं आई। कांग्रेस ने तो इवन जो इनके रेबल जो जीते थे, तीन विधायक इनके जीते थे, उसमें से दो विधायकों को टिकट दिया इन्होंने, और बीजेपी ने इवन एक विधायक को जो कांग्रेस का रेबल था जो जीता था और बाद में उसने कांग्रेस को सपोर्ट भी दिया, उसको सुशनेर से इन्होंने टिकट दिया। तो उहापोह की स्थिति जो अभी आज की तारीख में दिख रही है बीजेपी के लिए थोड़ी ज़्यादा दिख रही है। तो इससे थोड़ा सेंटिमेंट्स एक क्रिएट हो रहा है, पता नहीं वो कितना सही बैठेगा, उसका रिजल्ट बताएगा, लेकिन एक नैरेटिव, एक सेंटिमेंट्स थोड़ा दिख रहा है कि कांग्रेस थोड़ी ज़्यादा उत्साहित है, riding high on we can say anti incumbency और the work they done during their fifteen months of government, and they are also raising the issues like increasing corruption, inflation, unemployment, along with arrogance is also a big issue for like BJP to face in this election.
तो देखिए, एंटी इनकम्बेंसी जैसे मुद्दों के साथ जहां कांग्रेस मैदान में है, वहीं आपको बता दें कि इंदौर एक विधानसभा क्षेत्र हो या फिर इंदौर की बाकी विधानसभा क्षेत्र, वहां पे इजी केक वॉक किसी के लिए नहीं है। बीजेपी कांग्रेस के बीच में काफ़ी टफ फाइट है और वही फाइट हमको इंदौर एक विधानसभा में भी दिख रही है, जहां पर Kailash Vijayvargiya और Sanjay shukla आमने सामने हैं। दोनों के लिए ही चुनाव जो है वो कठिन होने वाले हैं। कैमरा पर्सन दीक्षा के साथ MP Tak के लिए इंदौर से आकांक्षा ठाकुर।